नमस्कार, मैं प्रतीक्षा और आप देख रहे हैं India twenty four into seven live T V. सीधा रुख करते हैं प्रदेश की अहम खबरों की ओर।
खबर है शहडोल से। शहडोल में बदमाशों को पुलिस का एक भी खौफ नहीं, बेखौफ बदमाशों के हौसले इतने बुलंद है कि खुलेआम हथियार लहराते हुए किसी भी बड़ी घटना को अंजाम देने के लिए तैयार रहते हैं। ताज़ा मामला शहडोल संभागीय मुख्यालय से महज एक किलोमीटर करीब से सामने आया, जहां अपराधी प्रवृत्ति के दबंग कबाड़ी अपने अन्य साथियों के साथ दूसरे कबाड़ी के कबाड़ की दुकान में धारदार हथियार अड़ा के एक लाख रुपए लूट के फरार हो गए। इतना ही नहीं, जाते जाते कबाड़ी ने धमकी दी कि जल्द कबाड़ का काम बंद कर दे, क्योंकि उसके कबाड़ का काम प्रभावित हो रहा है, नहीं तो वो उसे जान से मार देंगे। धारदार हथियार लहराने व धमकी देने की घटना कबाड़ दुकान में लगे सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई। पीड़ित द्वारा मामले की एफ आई आर के लिए थाने के चक्कर लगाता रहा, लेकिन सुहागपुर पुलिस उस रसूखदार दबंग लुटेरा कबाड़ी के खिलाफ कार्रवाई करने से बचती रही। बाद में फिर सुहागपुर पुलिस ने मामूली धाराओं के तहत मामला दर्ज कर इस मामले से अपना पल्ला झाड़ लिया। इस मामले में सुहागपुर पुलिस की बड़ी लापरवाही सामने आई है। सुहागपुर थाना क्षेत्र के बाणगंगा तिराहे के पास रहने वाले नूरल हसन कबाड़ का कारोबार करते हैं, लेकिन वहीं जिले में कबाड़ का काम करने वाले उमर अंसारी, अब्दुल करीम, अब्दुल रहमान अपने अन्य साथी सादिक और औरंगजेब के साथ कबाड़ के दुकान में आकर गाली गलौज करते हुए कबाड़ का काम बंद करने की धमकी दी, यह कहते हुए कि तुम्हारे कबाड़ का काम अच्छा चल रहा है, जिससे हमारा कबाड़ का काम प्रभावित हो रहा है, जल्द कबाड़ का काम बंद कर दो, नहीं तो जान से हाथ धोना पड़ेगा। इस बीच उनके दो अन्य साथियों ने धारदार हथियार निकालकर मेरे पास रखे एक लाख रुपए लूट कर फरार हो गए। धारदार हथियार लहराने व धमकी देने की घटना कबाड़ दुकान में लगे सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई। हैरत की बात यह रही कि पीड़ित द्वारा मामले की एफ आई आर के लिए थाने के चक्कर लगाता रहा, लेकिन सुहागपुर पुलिस उस रसूखदार दबंग लुटेरे कबाड़ी के खिलाफ कार्रवाई करने से बचती रही। बाद में फिर सुहागपुर पुलिस ने मामूली धाराओं के तहत मामला दर्ज कर इस मामले में अपना पल्ला झाड़ लिया। इस मामले में सुहागपुर पुलिस की बड़ी लापरवाही सामने आई है। वहीं इस पूरे मामले में सुहागपुर थाना प्रभारी भूपेंद्र मणि पांडे का कहना है कि रिपोर्ट लिखने में विलंब की बात निराधार है। पीड़ित शिकायत पर उक्त लोगों पर मामला दर्ज कर मामले की जांच कर रही है। India twenty four into seven live T V पर ब्रिजेश शर्मा की रिपोर्ट।
जी, मेरे यहाँ सादिक और उसके भाई उमर अंसारी और करीम अंसारी और क्या नाम है अब्दुल रहमान अंसारी जो है ये आए और मुझसे कहने लगे, तू कबाड़ का काम कर रहा है, हम लोग भूखे मर रहे हैं, सारा कमाई तू कर ले रहा, हम लोग का काम नहीं चल रहा, तू कबाड़ का काम बंद कर दे वरना तेरे को मार देंगे जान से। और उसके बाद जो है सर मेरे से बोले तू क्या रखा है हाथ में, तो बोला भाई पैसा लेके आया हूँ। तो पैसा एक लाख रुपए था, पाँच पाँच सौ की दो गड्डी, उसको छीन लिए और बोले कि आइंदा कबाड़ का काम किया तो जान से मार देंगे, देख ले चाकू और कट्टा। और औरंगजेब जो है तो चाकू अड़ा दिया था साहब, उसके साथ था।
ये घटना सी सी टी वी में कैद कैद हुई।
ये घटना सी सी टी वी में कैद हुई है सर। मैं यहाँ दिखाया और थाने में जो है तो मैं दो दिन परेशान हुआ, रिपोर्ट नहीं लिखी जा रही थी। बहुत मुश्किल से साहब छोटे छोटे धाराओं के साथ जो है केस बनाया गया, कोई कड़ी कार्रवाई नहीं हुई। ये अपराधी इस तरीके से घूम रहे हैं और इनके ऊपर पूर्व में भी बहुत सारे मामले दर्ज हैं, बहुत बड़े अपराधी हैं, ये पूरा घर अपराधी है, सात आठ लोग जो है तो इनके घर में अपराधी अपराधी हैं। एक का मर्डर भी हो गया इसी अपराध के चक्कर में। घरौला मोहल्ला में मोहननाथ तालाब के पास इनके इसके लड़के की लाश मिली थी। यही अपराध और यही कोरेक्स और यही नशे के चक्कर में, और सारे लोग कोरेक्स और नशा करते हैं और लोगों को डराते हैं और भय का माहौल बनाए रखते हैं सर।
आपका शुभ नाम?
मेरा नाम गुड्डू उर्फ नूरुल हसन है। मैं अपना कबाड़ का काम छोटा सा करता हूँ, बाणगंगा तिराहा परिहार ट्रेडर्स के पीछे।
ये दो कबाड़ियों को आपसी विवाद, पैसों को लेन देन को लेकर आपसी विवाद के संबंध में एक शिकायत प्राप्त हुई थी, जिसकी जांच कर एक पक्ष के ऊपर मुकदमा कायम किया गया है और अभी आरोपियों की तलाश चल रही है।
इसमें कुछ पैसों के लेन देन लेकर चाकू वाकू भी कुछ चमकाते का मामला है दिखा है।
इसमें पैसों को लेन देन का मामला था और एक व्यक्ति द्वारा चाकू लिया हाथ में दिखा है, जिस संबंध में तलाश की जा रही है आरोपियों की।